Good evening all of you. तो देखिए बेटा, अपन जो लास्ट क्लास में टॉपिक डिस्कस कर रहे थे, अपना चैप्टर यूनिट स्टार्ट की थी, चैप्टर स्टार्ट किया था कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, उपसहसंयोजक यौगिक। और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वो कंपाउंड होते हैं जिनमें कोऑर्डिनेशन बॉन्ड पाया जाता है। और पता है कोऑर्डिनेशन बॉन्ड कब बनता है? कोऑर्डिनेशन बॉन्ड जब बनता है जब कोई डोनर एटम अपना लोन पेयर सेंट्रल मेटल को प्रोवाइड कर दे। ठीक है, तो जो अपना चैप्टर चल रहा है, यूनिट चल रही है बेटा, वो है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, उपसहसंयोजक यौगिक। और इसमें यह माना जाता है कि जैसे कोई डोनर एटम है, उसने अपना लोन पेयर किसी दूसरे एटम को दे दिया। जैसे ये ए था, इसने अपना लोन पेयर डोनेट कर दिया बी को, तो ए ने लोन पेयर डोनेट किया है, और जो लोन पेयर देता है, जो डोनर होता है, उसी को याद करो, हमने एक टर्म यूज करेंगे, एक नाम दिया था और वो नाम है लिगेंड। तो लिगेंड वो स्पीसीज है जो अपना लोन पेयर सेंट्रल मेटल को देगा, और जो लोन पेयर ले रही है, जो एक्सेप्ट कर रही है, जो गेन कर रही है, उस स्पीसीज को अपन ने क्या नाम दिया था बेटा? उसे नाम दिया था central metal atom oblique ion. तो सेंट्रल मेटल एटम या जो आयन की अगर अपन बात करें तो वो अपने पास में यहां पर बेटा जी ये हो गई। हमने पढ़ा था इसकी जो नेचर है वो एज ए लिवाइस बेस है, क्योंकि ये लोन पेयर डोनेट कर रहा है, और जो लोन पेयर डोनेट करता है उसका नेचर कैसा होता है? एज ए लिवाइस बेस। और ये उसे एक्सेप्ट कर रहा है, और जो लोन पेयर एक्सेप्ट करता है उसका नेचर एज ए क्या होता है बेटा? लिवाइस एसिड होता है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को याद करो, हम स्क्वायर ब्रैकेट में रिप्रेजेंट करते हैं, और स्क्वायर ब्रैकेट में सबसे पहले जो स्पीसीज आती है वो होती है सेंट्रल मेटल एटम, और उसके बाद में जो आते हैं वो लिगेंड्स होते हैं जो अपना लोन पेयर यहां डोनेट करेंगे। उनकी क्वांटिटी दो तीन चार पांच छह अकॉर्डिंग टू वैलेंसी कितनी भी हो सकती है। हाँ, हमने एक बात और पढ़ी थी, इस कॉम्प्लेक्स के बाहर भी कुछ पाए जाते हैं, और स्क्वायर ब्रैकेट के पहले और बाहर जो स्पीसीज होती है उसे याद रखना बेटा जनरल कटायन कहते हैं। क्या बोलते हैं इस स्पीसीज को? जनरल कटायन। और बाद में जो स्पीसीज आती है उसे बोला जाता है जनरल अनायन। और जनरल कटायन और जनरल अनायन का केवल क्या काम है? चार्ज को बैलेंस करना। केवल और केवल क्या काम है इसका? चार्ज को बैलेंस करना। बाकी इसका कोई इसमें लेना देना नहीं होता है, ध्यान रखना आपके पास।
अब चार्ज बैलेंसिंग का काम है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड में इसका कोई योगदान नहीं होता है। अब अपन डिस्कशन करें बेटा यहां से, ठीक है, ये बात हमारे समझ में आ गई है कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में एक सेंट्रल मेटल होती है और एक लिगेंड होता है। कुछ जनरल डेफिनेशंस थी जो पिछले वीडियो में आपने देखा होगा, पिछली क्लास में अपन पढ़ चुके, जैसे कि सबसे पहले तो लिगेंड की डेफिनेशन, वो स्पीसीज जो अपना लोन पेयर डोनेट करे, सेंट्रल मेटल वो स्पीसीज है जो लोन पेयर को एक्सेप्ट करे। उसके बाद में कुछ और, जैसे एक पढ़ा था बेटा आयोनिक स्पीयर और एक कोऑर्डिनेशन स्पीयर। जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर की जो स्पीसीज है ना, अब वो तो दो ही होती है, एक लिगेंड और एक मेटल, इन दोनों को मिलाकर क्या कहा जाता है बेटा आपके पास में, इन दोनों को कंबाइंड फॉर्म में कहा जाता है कोऑर्डिनेशन स्पीयर। जबकि बाहर जो होता है जनरल कटायन या जनरल अनायन, इसे बेटा आयोनिक स्पीयर के नाम से जाना जाता है। बाहर की जो स्पीसीज है इसे क्या कहा जाता है बेटा, आयोनिक स्पीयर। तो ये जो है वो कोऑर्डिनेशन स्पीयर है और बाहर जो है वो आयोनिक स्पीयर है। उसके अलावा एक पढ़ा था कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन, सेंट्रल मेटल के साथ जो अटैच्ड लिगेंड है उनका three D arrangement, three dimensional arrangement, जैसे दो लिगेंड है तो लीनियर होगा, तीन है तो ट्राइगोनल होगा, चार है तो टेट्राहेड्रल या स्क्वायर प्लेनर होगा, पांच लिगेंड्स हैं अगर मेटल के साथ में तो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल या स्क्वायर पिरामिडल होगा, और अगर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है यानी छह लिगेंड अगर अटैच्ड है मेटल के साथ में तो फिर वो ऑक्टाहेड्रल होगा। ऐसा अपन यहां पर पहले पढ़ चुके थे। आज की क्लास में नेक्स्ट टॉपिक अपन शुरुआत करने जा रहे हैं बेटा, और आज का जो अपना टॉपिक है नेक्स्ट वो है लिगेंड। अब अपन सोच रहे हैं लिगेंड तो हमने पढ़ लिया, हमने नहीं पढ़ा अभी तक, हमने केवल लिगेंड की डेफिनेशन सीखी है। अब लिगेंड की डेफिनेशन से आगे अगर अपन बात करें तो इसकी डेफिनेशन के बाद में आते हैं इसके टाइप्स। काम इसका लोन पेयर देना है और लोन पेयर देगा तो ही कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनेगा। अब लोन पेयर देकर जो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनता है उसी के बिहाफ पर आज अपन आगे पढ़ेंगे बेटा अपने पास में यहां पर कि ये किस तरह से किसी कंपाउंड में इसके क्या क्या टाइप्स हो सकते हैं। तो पहले टाइप का जो अपन लिगेंड पढ़ेंगे उसका नाम है बेटा मोनोडेंटेट लिगेंड। मोनोडेंटेट लिगेंड। और मोनोडेंटेट लिगेंड की यदि अगर अपन बात करें बेटा डेफिनेशन, ऐसे लिगेंड जो एक डोनर एटम रखते हैं। सीधी बात करो, जो एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाने में कैपेबल हो, क्योंकि एक डोनर एटम है तो वो एक ही तो लोन पेयर देगा, और वो एक लोन पेयर देगा तो एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनेगा। और ऐसे लिगेंड को किस नाम से जाना जाता है बेटा? मोनोडेंटेट लिगेंड के नाम से। जिन लिगेंडों के पास दो डोनर एटम हो, यानी वो दो लोन पेयर दे सके, अकेला मॉलिक्यूल ही कितने कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना सके? दो, तो फिर उसे क्या कहा जाएगा बेटा? बाइडेंटेट। तो सेकंड टाइप क्या पढ़ाऊंगा? बाइडेंटेट। जो तीन लोन पेयर देंगे उसे क्या बोलेंगे? ट्राइडेंटेट, या तीन डोनर एटम वाले को ट्राइडेंटेट। जिनके पास चार डोनर एटम है, अकेला ही चार कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना सके, टेट्राडेंटेट। पांच डोनर एटम है तो पेंटाडेंटेट, छह डोनर एटम है तो हेक्साडेंटेट। तो छह तो यही हो गए, वन टू सिक्स। सातवां पढ़ाऊंगा एम्बीडेंटेट, जिनमें डोनर एटम तो दो हो लेकिन देता केवल एक हो। जिनके पास डोनर एटम दो हैं लेकिन डोनेट केवल एक करे, उसे हकीकत में एम्बीडेंटेट लिगेंड्स कहते हैं। इसके बाद एक पढ़ेंगे बेटा जी जिसका नाम है चिलेटिंग लिगेंड्स। जो चिलेट रिंग बनाए जिससे स्टेबिलिटी बढ़ती है तो उन्हें चिलेटिंग लिगेंड्स बोलेंगे। और एक लास्ट में पढ़ाऊंगा फ्लेक्सीडेंटेट, जो वेरिएबल हो, कभी तीन ऑक्सीडेज, कभी तो तीन डोनर एटम दे देगा, कभी पांच डोनर एटम उसमें यानी पांच कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा, कभी तीन कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा, ठीक है, ऐसे कभी चार बनाए कभी छह बनाए, मतलब वेरिएबल जो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाता है वो फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड कहलाता है। सही बताऊं तो कुल मिलाकर के टाइप ऑफ लिगेंड्स की अगर अपन बात करें तो हमारे पास में नाइन टाइप के लिगेंड्स पढ़ने वाले हैं हम लोग। कोशिश करेंगे आज की क्लास में सभी नाइन टाइप्स पूरे हो जाएं, कोई बचेगा तो फिर अगली क्लास में पढ़ेंगे। उनमें से पहला मैंने हेडिंग आपके सामने लिख दिया है जिसका नाम है मोनोडेंटेट लिगेंड। टोटल नौ प्रकार के लिगेंड्स हैं और उन नौ में से पहला लिगेंड जो पढ़ने जा रहे हैं वो मोनोडेंटेट है। परिभाषा बड़ी आसान है, डेफिनेशन बहुत सिंपल है। Those compounds या those sorry compounds नहीं, those molecules, हो सकता है कंपाउंड भी हो, हो सकता है आयन भी हो, which have one donor atom, जिनके पास एक डोनर एटम है, इसका मतलब वो एक लोन पेयर देगा तो वो एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा, उन्हीं को किस नाम से जाना जाता है? मोनोडेंटेट। और इसको लर्न करने के हिसाब से हमने वापस तीन पार्ट में अलग अलग बांट दिया। वैसे इसके टाइप्स नहीं है, केवल याद जल्दी हो जाए इसलिए हमने इसके तीन अलग अलग पोर्शन बना दिए हैं, जिसमें एक में हमने सारे वो लिख दिए नेगेटिवली चार्ज मोनोडेंटेट लिगेंड्स, Negatively charge monodentate ligands. बेटा इनको हिंदी में है ना, मोनोडेंटेट को एक दंतुक कहते हैं बेटा। मोनोडेंटेट लिगेंड का मतलब है एक दंतुक लिगेंड, यानी जिनके पास एक दाता परमाणु हो, एक डोनर एटम हो। तो जिनके पास एक डोनर एटम है वही आपके पास में मोनोडेंटेट कहलाएगा। अब इसको अपने याद करने के हिसाब से एक तो नेगेटिव चार्ज, एक पॉजिटिव चार्ज और एक न्यूट्रल, तीन भागों में बांट दिया है इसको। क्या क्या तीन पार्ट कर दिए इसके? एक नेगेटिवली चार्ज मोनोडेंटेट, दूसरा पॉजिटिवली चार्ज मोनोडेंटेट और तीसरा और आखिरी कौन सा है बेटा आपके पास में? Neutral monodentate. हम पहला कौन सा पढ़ने जा रहे हैं इसमें से? Negatively charged. मैं कई सारे लिगेंड लिख रहा हूं जो नेगेटिवली चार्ज है और मोनोडेंटेट है, जैसे C L minus, B R minus, I minus, O H minus, C S three C double O minus, N O two minus, O N O minus, C N minus, N C minus, N O three minus, ऐसे और भी बहुत सारे अभी पढ़ते चले। ये सब लिगेंड बन सकते हैं। और कौन से टाइप के लिगेंड बनेंगे? मोनोडेंटेट। और आप गौर करके देखो इन पे सब पे नेगेटिव चार्ज है। इन सारों के ऊपर कौन सा चार्ज दिखाई दे रहा है बेटा अपने को? नेगेटिव चार्ज दिखाई दे रहा है। और भी अपन इसमें लिखना चाहें, जैसे मैंने लिखा बेटा जी C O three minus two, S minus two, S O three minus two, S O four minus two, P O four minus three, ठीक है। तो ये कई प्रकार के सब पे नेगेटिव चार्ज है। तो चार्ज इसलिए कर दिया कि जिससे कि नेगेटिव नेगेटिव वाले सारे एक जगह रह जाएं, पॉजिटिव वाले एक जगह रह जाएं, न्यूट्रल वाले एक जगह रह जाएं। और इन सब लिगेंडों के बारे में हमें और तो ज्यादा कुछ नहीं, लेकिन एक बात बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि जिन पे ये लिगेंड है, आज तो मैं टाइप ऑफ लिगेंड्स पढ़ा रहा हूं, हो सकता है कल की क्लास में पक्का आ जाएगा, कल की क्लास में हमारा टॉपिक पता क्या रहेगा? कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। आईयूपीएसी नामकरण करेंगे इनका। और आईयूपीएसी नाम कैसे लिखा जाएगा बेटा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, तो उसके लिए ध्यान रखना आप लोग, इनके प्रीफिक्स और सफिक्स की जरूरत पड़ा करती है अपने को। नोमेनक्लेचर में प्रीफिक्स और सफिक्स की जरूरत पड़ती है। बेसिकली इनके प्रीफिक्स की जरूरत पड़ेगी, मैं बता दूं। और यही ये जो अभी तो मैं पढ़ा रहा हूं इनको एज ए लिगेंड, लेकिन ये एज ए लिगेंड नहीं, ये एज ए जनरल अनाइन भी आ सकते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आपको पता है ये नेगेटिवली चार्ज जो लिगेंड्स हैं वो बेटा ब्रैकेट के अंदर है जब तो लिगेंड है, लेकिन ब्रैकेट के अगर बाहर हुए ये तो फिर इन्हें क्या बोला जाएगा? जनरल अनायन। और जनरल अनायन जब ये बनेंगे तो काम में आएगा सफिक्स, और अगर ये लिगेंड के फॉर्म में है तो फिर क्या काम में लिया जाता है? प्रीफिक्स। तो मैं लगे हाथ आपको ये सिखाऊंगा इन कंपाउंड का प्रीफिक्स तो क्या है और इन कंपाउंड का सफिक्स क्या है।
तो अपन इनके प्रीफिक्स और सफिक्स साथ में सीखेंगे। साथ में हमें यह भी याद रखना है कि इस पे चार्ज कितना है, और साथ में हमें यह भी सीखना है कि इसमें डोनर एटम कौन है। तो ये जो चार पांच चीजें मैंने आपको एक साथ लिख के दी है यहां पर, ये सभी चीजें हमें याद रखनी है कि कौन से में क्या है। अब जैसे अपन सबसे पहले एक लेवे सी एल माइनस, एक सिंगल लाइन का एक रूल बताता हूं, एक नियम है जिसको याद कर लो, और वो क्या है, अगर किसी लिगेंड के नाम में, या पहले तो ये बोलो, यदि किसी लिगेंड पे नेगेटिव चार्ज हो, क्या हो, नेगेटिव चार्ज, तो उसका हमें जब क्या बनाना पड़ेगा, प्रीफिक्स, पूर्व लग्न हिंदी में जिसे कहते हैं अपन। तो हमें किसी लिगेंड के नाम का पूर्व लग्न प्रीफिक्स बनाना है, तो प्रीफिक्स बनाने के लिए क्या करोगे, उसके जो भी उसका नाम है ना, उस नाम के लास्ट में ओ जोड़ दोगे, ओ। जैसे क्लोराइड तो क्लोराइडो, ब्रोमाइड की जगह ब्रोमाइडो, आयोडाइड की जगह आयोडाइडो, हाइड्रोक्साइड की जगह हाइड्रोक्साइडो, एसीटेट की जगह एसीटेटो, नाइट्रेट की जगह नाइट्रेटो। नहीं आई मेरी बात समझ में? साइनाइड की जगह साइनाइडो, आइसोसाइनाइड की जगह आइसोसाइनाइडो। और ऐसा केवल कब करोगे, जब लिगेंड पे नेगेटिव चार्ज हो। तो जब जब लिगेंड पे नेगेटिव चार्ज होगा तब तब उसका क्या बनाने के लिए, उसका प्रीफिक्स पूर्व लगन बनाने के लिए उसके नाम के अंत में क्या जोड़ दिया जाता है, ओ जोड़ दिया जाता है। अब लोग दो तरीके से ओ जोड़ते हैं, मैं दोनों ही तरीके सिखा देता हूं आपको। वैसे इनके नाम पता है सबके आपको? बताओ इनके नाम। Chloride, bromide, iodide, hydroxide, acetate, nitrito, nitrito है ये भी, cyano, isocyano, nitrate, carbonate, sulphide, sulphite वगैरह वगैरह। इन सारे नामों से जब कंक्लूजन निकालोगे तो पता क्या सीखने को मिलेगा, जिस पे नेगेटिव चार्ज होते हैं ना, उसके नाम के लास्ट में तीन ही वर्ड लगे हुए रहते हैं। कौन कौन से तीन? या तो लगा रहता है आइड, या लगा रहता है आइट, या लगा रहता है एट। जैसे क्लोराइड, आइड आ रहा है इसके आखिरी में।
एसीटेट, एट आ रहा है आखिरी में। SO three minus two sulphite, ite आ रहा है। इन तीन के अलावा चौथा वर्ड नहीं आता है। कुछ लोग एक काम करते हैं, क्या करते हैं, इनको हटाते हैं फिर ओ जोड़ते हैं। कई बार अपन क्या करते हैं, ये जो आइड, आइट या एट जो नेगेटिव के नाम के साथ होते हैं, इन्हें हटाकर ओ जोड़ते हैं, लेकिन इन्हें हटाकर ओ जोड़ने में तो कंफ्यूजन जनरेट होगा, तो आप इन्हें हटाओ मत, बिना हटाए ओ जोड़ो, ज्यादा बढ़िया है। मैं ये नहीं कह रहा कि हटा के ओ जोड़ना गलत है, सही है वो भी, लेकिन कई जगह उससे कंफ्यूजन जनरेट होता है। बिना हटाए ओ जोड़ोगे तो कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। जैसे अब फिर भी ई तो हटेगा, वो तो आपको इंग्लिश का वर्ड पता है, ई और ओ नहीं आएगा, ई हटकर ओ लगेगा बेटा। तो जैसे इसका नाम क्या है, क्लोराइड, तो इसकी जगह क्या बन जाएगा बेटा, क्लोराइडो या रिडो, जो भी आप प्रोनाउंसिएट करें, क्लोरिडो बोल दो, क्लोराइडो बोल दो, वो आपका प्रोनाउंसिएशन है। बाकी यहां ई हटके ओ लग जाएगा। ऐसे बी आर माइनस का नाम क्या बन जाएगा बेटा बताओ, ब्रोमाइडो या ब्रोमिडो। आयोडाइड से इसका नाम क्या बन जाएगा बेटा, आयोडाइडो। ये OH माइनस का नाम है हाइड्रोक्साइड, तो बताओ क्या नाम बन जाएगा, हाइड्रोक्साइडो। क्या बन जाएगा बेटा, हाइड्रोक्साइडो। एसीटेट की जगह क्या बन जाएगा, एसीटेटो। हिंदी इंग्लिश सब में सेम नाम चलेगा बेटा यही। ऐसे यही क्या है, नाइट्राइट, तो क्या नाम बन जाएगा, नाइट्राइटो एन, क्योंकि इसमें डोनर एटम नाइट्रोजन है। ये दोनों सेम है, ये भी तो NO2 ही है, देखो दो O है तो O2 हो गया ये भी, तो इसका नाम भी नाइट्राइटो है, लेकिन इसके आखिरी में O आएगा क्योंकि डोनर एटम ऑक्सीजन है। ऐसे ही इसका नाम क्या है बेटा, साइनाइडो। और अगर आइड को हटाकर ओ जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा, साइनो। ऐसे बताओ क्लोरिडो का दूसरा नाम क्या बना सकते थे अपन चाहते तो, क्लोरो। अब ये कब बनता, जब पूरा आइड हटाकर ओ जोड़ा जाता। तो लग तो ऐसा रहा सर ये ज्यादा आसान है, लेकिन अब आप देखना नीचे भी जो है अभी जस्ट अपन पढ़ रहे हैं उसको चलो पहले पढ़ लेते हैं। ये लो साहब, ये अपने पास में यहां पर ये तीन नाम लिखे हुए हैं, इन तीनों के नाम मैं साइड में लिख देता हूं। इसका नाम है एस माइनस टू का नाम है सल्फाइड, SO three minus two का क्या नाम है बेटा, सल्फाइट, और SO four minus two का क्या नाम है बेटा जी, सल्फेट। ये लो साहब तीनों के नाम है, ये तो एक्चुअल नेम है। अब इनका प्रीफिक्स बनाएंगे तो क्या करेंगे, ओ जोड़ेंगे। अब सपोज करो अगर इन तीनों को हटाकर ओ जोड़े तो सल्फो सल्फो सल्फो, अंतर कैसे करेंगे? और बिना हटाए ओ जोड़े तो सल्फाइडो सल्फाइटो सल्फेटो। अब बताओ अंतर आ रहा है कि नहीं आ रहा तीनों में आपके पास में? तो ज्यादा अच्छा क्या है, बिना हटाए ओ जोड़ो आप, ठीक है। तो बताओ बेटा प्रीफिक्स बनाने आ गए क्या? अब जैसे इसका नाम क्या है? फॉस्फेट, तो प्रीफिक्स क्या बन जाएगा? फॉस्फेटो। इसका नाम है कार्बोनेट, तो कार्बोनेटो। ऑक्साइड है तो ऑक्साइडो। हाइड्राइड है तो जैसे H minus का नाम पता क्या है? हाइड्राइड है, तो नाम क्या बन जाएगा? हाइड्राइडो, ठीक है। अब ऑक्सीजन तो तीन होते हैं ना बेटा, एक O minus two होता है, एक O two minus two होता है और एक O two minus होता है। नाम सुनेंगे सबके इन तीनों के आपने? ऑक्सीजन पे माइनस टू है, दो पे माइनस दो है, तो एक पे तो माइनस एक ही आएगा। या दो पे माइनस एक है तो एक पे कितना हो गया? माइनस का हाफ या माइनस का दो है। जब ऑक्सीजन पे माइनस दो चार्ज होता है ना तो बेटा उसे ऑक्साइड कहते हैं। माइनस एक चार्ज होता है तो उसे केमिस्ट्री में क्या कहा जाता है बेटा? परऑक्साइड। और जब ऑक्सीजन पे माइनस का हाफ चार्ज होता है तो उसे क्या कहा जाता है बेटा? सुपर ऑक्साइड। क्या कहा जाता है उसको? Super oxide. तो इनके प्रीफिक्स बताओ क्या बनेंगे? इस वाले का प्रीफिक्स क्या बन जाएगा? ऑक्साइडो। इस वाले का प्रीफिक्स क्या बन जाएगा? परऑक्साइडो। और इस वाले का प्रीफिक्स क्या बन जाएगा? सुपर ऑक्साइडो। बताओ जी बेटा इनके प्रीफिक्स बनाने आगे कि नहीं आगे? ऐसे बेटा मैंने लिखा एन थ्री माइनस और एक लिखा एन माइनस थ्री, अंतर देखना दोनों में। तीन नाइट्रोजन पर एक माइनस का चार्ज है, जबकि यहां पर एक पर ही माइनस का तीन चार्ज है। इसका नाम है नाइट्राइड, तो नाइट्राइड से क्या बन जाएगा बेटा? नाइट्राइडो। और इसका नाम है एजाइड, तो एजाइड से क्या बन जाएगा बेटा जी? अजाइडो। अजाइड से क्या बन जाएगा? अजाइडो। ऐसे आपके ये और भी बहुत सारे हैं जो आयंस अपन नेगेटिवली चार्ज लेते हैं वो जनरली लिगेंड बन सकते हैं, क्योंकि जिस पे नेगेटिव चार्ज है ना उसके पास लोन पेयर होगा, और जो लोन पेयर रखता है वो आराम से क्या बन सकता है बेटा? जिसके पास लोन पेयर है वो लिगेंड बन सकता है। और नेगेटिवली चार्ज, एक सबसे बड़ी विशेषता, ये जितने मैंने आपके सामने लिखे हैं ना बेटा, ये सारे के सारे, इन सारे के सारों के ऊपर बीच में कुछ नाम लिखे हैं कुछ नहीं लिखे हैं, इन सारों को अगर आप गौर करके देखेंगे बेटा तो एक बात जरूर सब पे ध्यान रखना, इनके लास्ट में अपन ने ओ जरूर जोड़ा है प्रीफिक्स बनाने के लिए, और इन सब पे नेगेटिव चार्ज है, और ये सारे के सारे मोनोडेंटेट है। मोनोडेंटेट यानी एक दंतुक, एक लोन पेयर देने वाले हैं सारे के सारे, एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाने वाले हैं। कुछ छूट गए उनके नाम बताओ देखे। एनसी माइनस का आइसोसाइनो, NO3 minus का नाइट्रेट की जगह नाइट्रेटो, कार्बोनेट से कार्बोनेटो, इन तीनों के मैंने बताई दिए, फोस्फाइडो, फोस्फेटो, और ये क्या चीज है बेटा? हाइड्राइड, तो हाइड्राइडो बन जाएगा। और ये सब इसके क्या बनाए मैंने? प्रीफिक्स। अब बारी आती है किसकी? सफिक्स।
तो सफिक्स तो वही है जो नाम है। वैसे हमें सफिक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी आईयूपीएसी में, सफिक्स की जरूरत तो कब पड़ेगी, मैंने क्या सिखाया था अभी, जब यही आयन लिगेंड की जगह जनरल अनायन बन जाए। जब ये लिगेंड होंगे ना, जब तो प्रीफिक्स ही काम में आएगा, जब लिगेंड होंगे जब तो प्रीफिक्स काम में आएगा। लेकिन कब की बात कर रहा हूं बेटा मैं, जब ये सपोज करो जैसे अंदर Cl minus आया तो क्या नाम लिखेंगे, क्लोराइडो। लेकिन यही Cl बाहर आ गया तो क्लोराइड आएगा, यानी बाहर वाले का सफिक्स और अंदर वाले का प्रीफिक्स, क्योंकि अंदर जो है वो लिगेंड है और बाहर जो है वो जनरल अनायन है, और जनरल अनायन का क्या लगाते हैं, सफिक्स। और सफिक्स तो वही है जो उसका नाम है, जैसे क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, हाइड्रोक्साइड, जो भी नाम है वो ऐसा कैसा लिख देंगे। चार्ज इन सब पे आपको दिख रहा है, जैसे Cl minus पे माइनस वन, Br पे माइनस वन, आई पे माइनस वन, OH पे माइनस वन, कार्बोनेट पे माइनस टू, सल्फाइड पे माइनस टू। चार्ज सबका दिख रहा है बेटा। डोनर एटम कौन है? क्लोराइड में Cl है, ब्रोमाइड में Br है, OH में O है, एसीटेटो में ऑक्सीजन है, नाइट्राइटो N में नाइट्रोजन है और नाइट्राइटो O में ऑक्सीजन है, साइनो में C है, आइसोसाइनो में N है। तो ऐसे सबके डोनर एटम कि वहां लोन पेयर कौन देगा, वो डोनर एटम भी अपन यहां पर उनमें से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये जितने भी मैंने लिखे हैं बेटा आपके सामने, ये सब कौन से टाइप के लिगेंड्स हैं, ये सारे के सारे मोनोडेंटेट, एक दंतुक, जिनके पास कितना लोन पेयर होता है, एक, जो एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाते हैं वो है। और उनमें से भी कौन से वाले पढ़े हमने, जिन जिन पर क्या पाया जाता है, नेगेटिव चार्ज। जिन जिन पर कौन सा चार्ज है बेटा, नेगेटिव वाले एक साथ पढ़ा दिए मैंने आपको, मोटे मोटे मैक्सिमम मैंने लगभग लगभग बता दिए, और भी कुछ छूट रहे हैं तो धीरे धीरे अपन पढ़ते जाएंगे, आते जाएंगे। नंबर दो आता है बेटा, जिसका क्या नाम है, बाइडेंटेट लिगेंड। ओ सॉरी, अभी तो पहले मोनोडेंटेट तो पूरा हुआ ही नहीं, केवल नेगेटिव चार्ज हुआ है। अब मोनोडेंटेट में दूसरा कौन आता है बेटा जी, न्यूट्रल, और तीसरा पॉजिटिवली चार्ज। तो पहले न्यूट्रल मोनोडेंटेट को अलग से पढ़ लेते हैं एक बार। अब ये कोई टाइप नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं, मैंने याद करने के लिए अलग अलग छांट दिए इनको। माइनस माइनस वाले सारे एक जगह कर दिए, प्लस वाले एक जगह कर दिए, जीरो चार्ज वाले एक जगह कर दिए। अब न्यूट्रल में जैसे मैंने आपके सामने लिखा H2O water, न प्लस है न माइनस है, और ये लिगेंड का काम करता है, क्योंकि आप सबको पता है ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर है।
इसका भी हमें क्या क्या लिखना है बेटा? प्रीफिक्स, एक क्या लिखेंगे इनके लिए? सफिक्स, एक क्या लिखेंगे इन सबका? चार्ज, और लास्ट में इन सबका क्या लिखा जाएगा बेटा? Donor atom. इसका प्रीफिक्स याद रखना बेटा एक्वा होता है। जब भी तो वाटर के जहां भी नाम आता तो वहां एक्वा या एक्वा शब्द लिखा जाता है। इवन दो आरओ जो मशीन आती है ना पानी साफ करने की, उसकी कंपनी का नाम भी एक्वा गार्ड है, वो एक्वा यहीं से बना हुआ है। वाटर का एग्जैक्ट नेम ही एक्वा होता है, उसी से अपन एक्वस वर्ड भी बना रखा है कि एक्वस सोल्यूशन है वो। तो यहां पर इसका प्रीफिक्स एक्वा है, सफिक्स होते ही नहीं है, यूज ही नहीं करने पड़ेंगे। वो सफिक्स मैंने लिगेंडो के चक्कर में नहीं पढ़ाए थे, मैं अभी थोड़ी देर पहले भी कह रहा था। माइनस वालों के क्यों पढ़ाए थे मैंने? क्योंकि माइनस वाला लिगेंड के साथ साथ क्या बन सकता है? जनरल अनायन, तो फिर उसका सफिक्स आता है, इसलिए उसमें पढ़ा दिया, यहां नहीं आएगा। न्यूट्रल है तो फिर लिखने की जरूरत ही नहीं है, चार्ज कितना रहेगा? जीरो रहेगा। और डोनर एटम जैसे H2O में कौन आ गया बेटा जी? ऑक्सीजन। अगला लिखा बेटा मैंने NH3। वैसे तो बोलने में नाम अमोनिया है, लेकिन इसका जो प्रीफिक्स है ना वो याद रखना बेटा एमीन होता है। कई लोग पता क्या लिखते हैं? एमीन लिखते हैं, गलत बात है, एमीन नहीं, एमीन तो आर एन एस टू का होता है। आर एन एस टू का नाम एमीन है, इसका प्रीफिक्स एमीन नहीं बल्कि क्या होता है बेटा? एमीन होता है। ए डबल एम आएगा, ध्यान रखना। और इसमें डोनर एटम कौन है बेटा जी? नाइट्रोजन। ऐसे मैंने और लिखा सीओ और लिखा एनओ, ठीक है, ये सब न्यूट्रल है, इन पे कोई चार्ज अवेलेबल नहीं है। इसका नाम है कार्बोनिल। इसका प्रीफिक्स क्या चीज है बेटा जी? कार्बोनिल। इसका जो प्रीफिक्स है वो नाम याद कर लो बेटा, नाइट्रोसिल। इसका प्रीफिक्स क्या चीज है? नाइट्रोसिल। ऐसे एक होता है बेटा पी एस थ्री, जिसपे लोन पेयर है, और इसका नाम है फोस्फीन। क्या नाम है बेटा जी इसका? फोस्फीन हो गया। उसके अलावा एक होता है बेटा पी पी एस थ्री। अब ये बढ़िया इंटरेस्टिंग चीज है, पीपीएस थ्री जो मैंने लिखा है आपके सामने, आप इसकी जगह ऐसे भी लिख सकते हो बेटा, सी सिक्स एच फाइव का होल थ्राइस पी, ये दोनों एक ही चीज है। केमिस्ट्री में पता है सी सिक्स एच फाइव को क्या कहते हैं? फेनिल।
फेनिल मतलब बेंजीन है ये। ये देखो एक बेंजीन, फिर पी, इधर दूसरा बेंजीन और ये तीसरा। अब इसको बेंजीन नहीं बोलकर फेनिल बोला जाएगा। तो यहां पर फॉस्फोरस के साथ कितने फेनिल जुड़े हुए हैं? तीन। और फेनिल को अपन शॉर्ट में क्या लिख देते हैं बेटा? पीएच। तो बीच वाला पी तो ये रहा और फेनिल का लिख दिया पीएच, और कितने फेनिल है? तीन। तो पूरा नाम बताओ क्या हुआ इसका? तीन है तो ट्राई, कौन है तीन? फेनिल है तीन, तो ट्राईफेनिल। और बीच वाले पी का नाम तो मैंने बताया था ना बेटा अभी क्या है? फोस्फीन है। क्या नाम लिखेंगे? फोस्फीन। तो बताओ पीपीएस थ्री का पूरा नाम क्या है? ट्राईफेनिल फोस्फीन। और ये मोनोडेंटेट है, लेकिन इस पे चार्ज कितना है? जीरो। और यहां डोनर एटम कौन है बेटा जी? फास्फोरस। डोनर एटम कौन है इसमें? फास्फोरस। तो ये जितने मैंने अभी पढ़ाए आपको, ये सारे के सारे क्या है? मोनोडेंटेट है, लेकिन मोनोडेंटेट है लेकिन न्यूट्रल है। इन पे न कोई पॉजिटिव चार्ज है और न ही कोई नेगेटिव चार्ज है। ये सब उदासीन एकदंतुक लिगेंड है और इनका कोई सफिक्स नहीं होता, कोई अनुलग्न नहीं होता है, केवल पूर्व लग्न है जो मैंने बता दिए। एच टू ओ का एक्वा, एन एच थ्री का अमीन, सी ओ का कार्बोनिल, एन ओ का नाइट्रोसिल, पी एस थ्री का फोस्फीन, पी पी एस थ्री का ट्राइफेनिल फोस्फीन, ठीक है, ऐसे आपके पास में सारे नाम होंगे बेटा। क्लियर है? इसके बाद में बारी आती है बेटा आपके पास में, चांसेज बहुत कम है ऐसा होने के, पॉजिटिवली चार्ज मोनोडेंटेट लिगेंड। क्यों कम है इसके चांसेज? क्योंकि लिगेंड का काम है लोन पेयर देना, और जिस पर पहले से पॉजिटिव चार्ज है वो लोन पेयर नहीं दे पाएगा। नेगेटिव वाला आसानी से दे देगा, चलो न्यूट्रल भी दे देगा, लेकिन पॉजिटिव वाले के बहुत रेयर चांसेज है। लेकिन फिर भी कुछ लिगेंड हैं जिन पे पॉजिटिव चार्ज होने के बावजूद भी वो लोन पेयर देते हैं। जैसे अब सबसे पहला तो Cl plus, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है ये। Cl plus एक ऐसी चीज है जो Cl minus भी होती है और प्लस भी होती है। Cl minus में तो इसका नाम हमें याद है, क्लोराइडो कर दिया इसका प्रीफिक्स, क्योंकि वहां रूल क्या था? रूल था कि अगर नेगेटिव चार्ज किसी पे लगा हो तो लास्ट में क्या जोड़ दिया जाएगा? ओ। वैसे एक और रूल है, वो भी सीखो। अगर किसी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो उसके नाम के आखिरी में क्या जोड़ दिया जाता है? ईएम। क्या जोड़ दिया जाता है? ईएम। आपको ध्यान हो तो जिसपे पॉजिटिव चार्ज हो ना, जैसे आप एक बात बताओ मुझे, एन एच फोर प्लस का नाम बताओ क्या है?
देखो NH3 ammonia, लेकिन NH4 plus ammonium, NH4 plus का क्या नाम है? अमोनियम। तो EM क्यों लगाया? क्योंकि इस पे कौन सा चार्ज है? पॉजिटिव। तो नेगेटिव वालों के तो लास्ट में क्या जुड़ जाता है? O, और जिसपे पॉजिटिव चार्ज है उसके लास्ट में क्या जुड़ जाता है बेटा? EM जुड़ जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो जैसे अब इसका नाम लिखना चाहें अपन लोग, Cl plus का नाम, तो Cl plus का क्या नाम आएगा बेटा बताओ? क्लोरोनियम, EM जोड़ देंगे इसके आखिरी में, तो नाम क्या बन गया? क्लोरोनियम। प्रीफिक्स पूर्व लगन है, सफिक्स कुछ भी नहीं होता है, चार्ज प्लस वन है, और इसमें डोनर एटम जो है वो Cl खुद ही होगा आपके पास में। डोनर एटम कौन है बेटा यहाँ पर? खुद Cl एक डोनर एटम का काम करने वाला है। बताओ जी, सबसे पहला समझ में आ गया। अब ऐसे और भी है कुछ, जैसे एग्जांपल के लिए NH2, NH2 का नाम है हाइड्रेजीन, लेकिन NH2 NH3 plus कर दिया जाए तो नाम है हाइड्रेजीनियम, और इस पे अभी भी लोन पेयर है तो एक लोन पेयर तो देगा ये। और इसका नाम क्या बताया बेटा मैंने? हाइड्रेजीनियम। सफिक्स कुछ भी नहीं है, चार्ज प्लस वन है, और डोनर एटम कौन है बेटा इसमें? नाइट्रोजन। ऐसे एक आता है NO plus और एक NO2 plus, बस ये दो और याद कर लो। इस पॉजिटिव चार्ज में चार ही है टोटल, और भी है लेकिन अपने इससे ज्यादा नहीं आता है। इसका नाम है बेटा एक नाइट्रोनियम और एक नाइट्रोसोनियम। ये जो है केवल NO, उसका नाम है नाइट्रोसोनियम, जबकि जो NO2 है इसका नाम क्या है बेटा जी? नाइट्रोनियम। ये सौ शब्द का अंतर आता है दोनों में। NO2 plus है नाइट्रोनियम और NO plus क्या चीज है? नाइट्रोसोनियम। चार्ज अब सफिक्स कुछ है नहीं, चार्ज सब पे दिख रहे प्लस वन है, और डोनर एटम नाइट्रोजन ऑक्सीजन आपके पास में है, वो लिख देंगे। तो कुल मिला के अब तक जो मैंने पढ़ा है वो कौन से लिगेंड्स थे? मोनोडेंटेट, जिनके पास कितने डोनर एटम थे? एक, यानी सब एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएंगे। याद करने के हिसाब से हमने उसको कितने पार्ट्स में जो है सब डिवाइड कर दिया? तीन। एक नेगेटिवली चार्ज वाले अलग रख दिए, न्यूट्रल अलग कर दिए और पॉजिटिव अलग कर दिए। और सबसे बड़ा काम एक और सीख लिया क्या, क्योंकि जब आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर करेंगे तो हमें लिगेंड की क्या चीज की जरूरत पड़ेगी? लिगेंडों का लिखा जाता है प्रीफिक्स। तो मैंने लगभग लगभग सबके प्रीफिक्स बनाना सिखा दिए कि नेगेटिव है तो खुद बनाओ, जो भी उसका नाम है उसके आखिरी में क्या जोड़ दो, ओ, तो नेगेटिव का प्रीफिक्स बन गया।
पॉजिटिव लिगेंड है तो आखिरी में क्या जोड़ दो? ईएम। पॉजिटिव के लिए आखिरी में क्या जोड़ेंगे बेटा जी? ईएम। तो आपके पास में उसका प्रीफिक्स यानी पूर्व लगन बन जाएगा। और न्यूट्रल में कुछ भी नहीं करते, जो नाम है वो लिख दो। जैसे वाटर का नाम एक्वा है तो एक्वा ही लिखा जाएगा, NH3 का नाम एमीन है तो एमीन ही आएगा, CO जिसे कार्बन मोनोऑक्साइड कहते हो आप, उसे कार्बोनिल कहते हैं तो कार्बोनिल ही लिखा जाएगा, NO का नाम नाइट्रोसिल है तो नाइट्रोसिल ही लिखा जाएगा। वहां कुछ भी चेंजेस नहीं किए जाते हैं। इसी के साथ मोनोडेंटेट लिगेंड के सभी जो टाइप्स है वो समाप्त हो जाते हैं। अब अपन पढ़ने जा रहे हैं सेकंड नंबर, और सेकंड नंबर पे क्या पढ़ेंगे बेटा आपके पास में? बाइडेंटेट, या डाई भी बोल सकते हो आप बाई की जगह। ऐसे लिगेंड जो क्या करते हैं बेटा, दो डोनर एटम रखते हैं, यानी जो दो लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, it means जो दो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना सकते हैं, उन्हीं को किस नाम से जाना जाता है बेटा? बाइडेंटेट लिगेंड के नाम से जाना जाता है। तो बाइडेंटेट लिगेंड कौन है? बाइडेंटेट लिगेंड वो है जो दो डोनर एटम रखते हैं। तो डेफिनेशन तो सिंपल है, those compounds which have two donor atoms are known as bidentate ligand. और इस बाइडेंटेट लिगेंड में जैसे एग्जांपल की अपन बात करें बेटा, तो सुनो, मैंने पहला नाम लिखा आपके सामने C H two C H two N S two N S two, एक लोन पेयर ये रहा और एक लोन पेयर ये रहा, ये भी डोनेट करेगा और ये भी डोनेट करेगा। बताओ इसमें कितने डोनर एटम दिख रहे हैं? दो, एक ये रहा एक ये रहा, दो डोनर एटम है, इसका मतलब ये बाइडेंटेट लिगेंड है। चार्ज कुछ दिख रहा है क्या इस पे? नहीं दिख रहा, मतलब न्यूट्रल है। और इसका नाम लिखना चाहो आईयूपीएसी में तो कितने कार्बन है? दो कार्बन के लिए क्या कहते हैं अपन लोग? एथ। बॉन्ड सिंगल है कि डबल है? तो एन एथेन वन कोमा टू, एक नंबर पे भी और दो नंबर पे भी। कोई चीज दो बार आ गई तो क्या लिखेंगे? डाई। और NH2 को एमीन कहा जाता है, अमीन नहीं, केवल एमीन। तो बताओ इसका नाम क्या हो गया? इथेन वन टू डाई अमीन। यही इसका प्रीफिक्स भी है, आईयूपीएसी जो नाम है ना वही इसका प्रीफिक्स बन गया, क्योंकि न्यूट्रल में कोई चेंजेज नहीं करते। अगर ये नेगेटिव होता तो क्या करते? ओ लगाते। पॉजिटिव होता तो क्या करते? ईएम लगाते। लेकिन न्यूट्रल में तो कुछ बदलते ही नहीं है ना, तो यही लिख दो। हाँ, इसी का कॉमन नेम एक और है, इसे इथाइलिन भी कहा जाता है, इथाइलिन डाई एमीन भी कहा जाता है। तो इथेन वन टू डाई एमीन ज्यादा बढ़िया है, आप तो इसी का प्रयोग करो। बाकी कुछ जगह आपको इथाइलिन डाई एमीन लिखा मिलेगा तो वो भी यही बात है। और इसका शॉर्ट में सिंबल जो है, प्रतीक जो है, वो ईएन लिखा हुआ मिलेगा। ईएन लिख दे, इसका मतलब समझ जाओ इथाइलिन डाइएमीन की बात हो रही है, यानी इथेन वन टू डाइएमीन की बात हो रही है। चार्ज कितना है इसके ऊपर? जीरो। और डोनर एटम कौन है बेटा? नाइट्रोजन। इधर भी नाइट्रोजन है डोनर और इधर भी नाइट्रोजन है। बताओ आपको बाइडेंटेट का पहला एग्जाम्पल याद हो गया कि नहीं हो गया? कौन है बाइडेंटेट का पहला एग्जाम्पल? इथेन वन टू डाई अमीन, जिसका सिंबल क्या है? ईएन। चार्ज कितना है? जीरो। डोनर एटम कौन है और कितने डोनर एटम है? दो। जब भी तो नाम क्या बन गया इसका? बाइडेंटेट। दूसरा एग्जाम्पल बाइडेंटेट का, सेकंड एग्जाम्पल, कई लोग तो ऐसे लिख देते हैं C two O four minus two, कई लोग ऐसा नहीं लिख के ऐसे लिखते हैं बेटा C double O minus C double O minus. Minus का मतलब इधर भी लोन पेयर है और इधर भी लोन पेयर है। कितने लोन पेयर दिख रहे हैं इस पे? होने में तो इधर भी है, मैं तो डोनेट करने वालों की बात बता रहा हूं। जिन जिन पे माइनस है वो डोनेट करेंगे दोनों ऑक्सीजन, बाकी इन पे माइनस नहीं है तो ये वाले डोनेट नहीं करेंगे। तो ये दो डोनेट करेगा, दो डोनेट करेगा तो इसे क्या कहा जाएगा? बाइडेंटेट। कौन सा चार्ज दिख रहा है इसके ऊपर आपको? नेगेटिव। पता ये कौन है? आप इस माइनस को हटा दो और यहां भी लगा दो H, यहां भी लगा दो H, C double O H, C double O H. पता क्या है ये? Oxalic acid. क्या नाम है? एसिड। जैसे ही H हटाए तो बन गया ऑक्सीलेट आयन, ऑक्सीलेट बन गया। और ऑक्सीलेट से प्रीफिक्स कैसे बनेगा ये बताओ मुझे आप, क्या होगा इसका प्रीफिक्स? ऑक्सीलेटो। ओ लगा देना है क्योंकि नेगेटिव चार्ज है। तो बेटा ऑक्सीलेट की जगह इसका प्रीफिक्स क्या बन जाएगा? ऑक्सीलेटो। चाहे वो हिंदी में लिखो चाहे अंग्रेजी में लिखो, आएगा ओ ही आखिरी में आपके पास में। बताओ बेटा प्रीफिक्स बन के आ गया क्या?
चार्ज कितना दिख रहा है इसके ऊपर? माइनस दो, और डोनर एटम कौन है इसमें? ऑक्सीजन। और इसका सिंबल कुछ लोग इसे OX से भी लिख देते हैं। तो ऑक्सीलेट, जैसे इथाइलिन डायमीन का सिंबल या प्रतीक क्या था? EN। वैसे ऑक्सीलेटो का प्रतीक या सिंबल क्या होता है बेटा? OX। ये भी लिख सकता है वो, ये भी लिख सकता है वो, ऐसे भी लिख सकता है, लेकिन वो सब एक ही चीज है, ऑक्सीलेटो। खत्म। सफिक्स लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? ऑक्सीलेट। सफिक्स अगर जनरल अनाइन के रूप में लेना पड़े तो ऑक्सीलेट बनेगा, लेकिन अभी तो प्रीफिक्स की जरूरत पड़ेगी, इसलिए मैंने क्या लिखा है केवल आपके पास में ऑक्सीलेटो। बताओ बेटा समझ में आ गई कि नहीं आ गई है? कितने बाइडेंटेट पढ़ लिए अपन ने? दो। तीसरे बाइडेंटेट की तरफ आ जाओ। मैंने लिखा बेटा C H two C double O minus N H two. एक डोनर एटम ये नाइट्रोजन है और एक डोनर एटम ये ऑक्सीजन है। बताओ इसके पास दो डोनर एटम है कि नहीं है? और दो दाता परमाणु है तो इसे अपन बाइडेंटेट यानी द्विदंतुक लिगेंड बोलेंगे, क्योंकि दो इसमें डोनर एटम है, दो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा। अगर आपको थोड़ा भी याद हो तो सीखने वाली बातें आप बारहवीं क्लास में पढ़ चुके हैं। ये जो है ना, ये एक अमाइनो एसिड है। आपने ट्वेल्थ क्लास में एक चैप्टर पढ़ा है बायोमोलिक्यूल, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, और प्रोटीन में पढ़े थे अमाइनो एसिड्स। और अमाइनो एसिड होते हैं ट्वेंटी टाइप्स के, बीस प्रकार के। उनमें से एक है जिसका नाम है ग्लाइसिन। ग्लाइसिन, इसी ग्लाइसिन का एक एच हटा दिया मैंने तो क्या बन गया? ग्लाइसिनेट, क्योंकि माइनस आ गया तो ग्लाइसिनेट बन गया। तो इसका प्रीफिक्स बताओ क्या होगा बेटा? ग्लाइसिनेटो। ग्लाइसिनेट की जगह क्या बन जाएगा बेटा जी? ग्लाइसिनेटो। अब ये जो अपने पास में बन गया बेटा यहां पर ग्लाइसिनेटो, इसका सिंबल जी एल वाई भी लिखा जाता है शॉर्ट में। जैसे इथेन वन टू डाइएमीन का सिंबल क्या था? E N. ऑक्सीलेटो का क्या था? OX। वैसे ग्लाइसिनेटो का क्या है बेटा आपके पास में? G L Y. और पता है हमारे सिलेबस में पता है बीस अमाइनो एसिड है, बीस में से एक अकेला ऐसा अमाइनो एसिड है जो ऑप्टिकली इनएक्टिव है, जिसमें कायरल सेंटर नहीं है। बाकी 19 में कायरल सेंटर है, सब ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देते हैं। ग्लाइसिन एक ऐसा है जो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं देता, क्योंकि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए कायरल सेंटर होना चाहिए। कायरल सेंटर जानते हो? जिसकी सभी वैलेंसी अलग अलग हो। जैसे मेरी हथेली को देखो, अपने खुद के हाथ की हथेली को देखो आप, ऐसे मानो ये वैलेंसियां हैं, ये अंगुलियां सब अलग अलग है ना, तो अपन इसको कह सकते हैं कायरल है। और जो कायरल होता है वो ऑप्टिकली एक्टिव होता है, प्रकाशिक रूप से सक्रिय होता है, वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म यानी प्रकाशिक समावयवता देता है। लेकिन ये मैं फिर कह रहा हूं, हमारे शरीर में 20 अमीनो अम्ल पाए जाते हैं, 20 अमाइनो एसिड्स, 20 में से 19 ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देते हैं, एक नहीं देता, वो एक कौन सा है? ग्लाइसिन। वो जो एक नहीं देने वाला है वो कौन है बेटा जी आपके पास में? ग्लाइसिन है। तो इसी के ब्याह पर ये ग्लाइसिनेटो बन गया। चार्ज कितना दिख रहा है बेटा इसके ऊपर? माइनस एक। और डोनर एटम कौन कौन है इसमें? नाइट्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। तो बताओ बेटा सारी चीजें इसके बारे में समझ में आ गई कि नहीं आ गई है? तो ये जो अभी मैंने पढ़ा है ये सब क्या थे? Bidentate ligands. ये सारे के सारे क्या है बेटा? Bidentate ligands. और भी कई सारे आते हैं, जैसे एसिटाइल एसीटोनेटो, जिसे एसी एसी कहते हैं, वो भी बाइडेंटेट ही है बेटा जी आपके पास में। एसी एसी एसिटाइल एसीटोनेटो। एक जो है बेटा इसके बाद में अपन लिखना चाहें तो डीएमजी, डाई मिथाइल ग्लाइऑक्सिम, ये भी बाइडेंटेट लिगेंड है। एक आता है बेटा आपके पास में, ठीक है, डाईपिरिडीन या बाईपिरिडीन, बाईपाई या डाईपाई भी लिख देते हैं, ये डाईपिरिडीन, ये भी बाइडेंटेट लिगेंड है। तो जैसे मैंने तीन वो पढ़ा दिए और तीन के नाम और बता दिए। इस पे नेगेटिव चार्ज है इसलिए नाम है एसिटाइल एसीटोनेटो, एसिटाइल एसीटोनेटो। डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सीमेटो, मतलब इसमें भी नेगेटिव चार्ज है, माइनस वन आएगा। और ये न्यूट्रल है डाईपिरिडीन या बाईपिरिडीन, तो यहां पर कोई चार्ज नहीं, इस पे चार्ज नहीं है, जीरो चार्ज है, तो इसको अपन यहां पर से अलग से जो है मेंशन कर देंगे बेटा। समझ में आ गई मेरी बात? इसी के साथ आपका ये जो टॉपिक था बाइडेंटेट लिगेंड वो भी खत्म हो जाता है। अब तक कितने टाइप के लिगेंड पढ़ चुके? दो, मेन तो ये दो ही थे। अब तो बाकी जितने भी है सबके एक एक दो दो एक एक दो दो एग्जाम्पल्स है। मेन दो ही है, एक मोनो जिसके सबसे ज्यादा एग्जाम्पल थे, फिर बाइडेंटेट जिसके कितने एग्जाम्पल्स पढ़ाए मैंने, छह। अब इसके बाद में अगला आता है जिसका नाम है ट्राइडेंटेट लिगेंड।
तीसरा जो टाइप अपन पढ़ने वाले हैं बेटा लिगेंड का, वो कौन सा टाइप है? Tridentate ligand. Tridentate ligand क्या होता है बेटा? ट्राइडेंटेट लिगेंड वो लिगेंड होता है जिसमें डोनर एटम कितने होते हैं? तीन। और इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है डाई इथाइलिन। इथाइलिन किसको बोलते हैं पता है क्या? C S two C S two को। तो डाई इथाइलिन का मतलब दो बार है, ट्राई एमीन। ट्राई का मतलब तीन बार एमीन है, ये एक बार हो गया, ये दोनों के बीच में एक लगा दो तो ये दो बार हो गया, और फिर आखिरी में लगा दो तो ये तीसरी बार हो गया। दोबारा बोलो, इसका क्या नाम है? डाई इथाइलिन, डाई इथाइलिन, क्योंकि यहां पर दो बार आपके पास में एथिलीन, हिंदी इंग्लिश में वही नाम है बेटा, एथिलीन एथिलीन, और एक दो और तीन बार एमीन आ गया तो ट्राई एमीन। और इसमें कितने डोनर एटम दिख रहे हैं? तीन, ये एक, ये दूसरा और ये तीसरा, इसलिए इसका नाम है ट्राइडेंटेट लिगेंड। ये तीन कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा। चार्ज इसके ऊपर कितना है बेटा जी? जीरो। डोनर एटम कौन है इसमें? तीनों के तीनों नाइट्रोजन है। ये लो साहब, आपके पास में ट्राइडेंटेट लिगेंड का एक एग्जाम्पल मिल गया हमारे को। इसके अलावा एक और एग्जाम्पल है बेटा जिसका नाम है इमिनो डाइएसिटेटो, और उसका फॉर्मूला है बेटा C S two C double O minus C H two C double O minus. एक डोनर एटम तो नाइट्रोजन पर है, उसके अलावा एक ये रहा और एक ये रहा। बताओ यहां पर कितने डोनर एटम दिख रहे हैं आपको? तीन। और इसका नाम जो मैंने बताया ना बेटा, उसका नाम क्या बताया मैंने? इमिडो डाई एसीटेटो। ये जो है ना वो एसीटेट है ये। अब एक एसीटेट और एक ये रहा, दो एसीटेट है तो डाई एसीटेट, और नेगेटिव चार्ज है तो आखिरी में क्या लग जाएगा? ओ। यानी मैंने इसका ये क्या बना दिया है बेटा जी? प्रीफिक्स, पूर्व लग्न बना दिया। इसे कहते हैं इमिडो डाई एसीटेटो। और टोटल यहां पर अगर आप काउंट करते हैं तो मुझे बताओ बेटा कितने लोन पेयर्स हैं? एक, दो, तीन, तो ट्राइडेंटेट्स है। चार्ज कितना है इसके ऊपर? माइनस एक और एक माइनस एक, माइनस दो हो गया। और डोनर एटम नाइट्रोजन भी है और डोनर एटम ऑक्सीजन भी है। तो ये बस ये दो ही एग्जाम्पल आते हैं कौन से लिगेंड में? ट्राइडेंटेट। इसी के साथ साथ ट्राइडेंटेट लिगेंड भी खत्म हो गया। अब आ जाओ फोर्थ टाइप, चौथा प्रकार। और चौथे प्रकार का क्या नाम है बेटा जी? टेट्राडेंटेट लिगेंड। नाम से पता लग रहा है, जिसमें कितने डोनर एटम होंगे? चार। तो कोई भी ऐसा कंपाउंड जिसमें चार डोनर एटम प्रेजेंट होते हैं, उसी चार डोनर एटम वाले को किस नाम से जाना जाता है बेटा? टेट्राडेंटेट लिगेंड के नाम से जाना जाता है। जैसे उदाहरण ट्राई इथाइलिन, देखो मैं बहुत सिंपल तरीके से सिखा रहा हूं। अब इथाइलिन अगर तीन बार है तो एमीन चार बार आएगा। एक सबसे पहले यहां पर भी एमीन आएगा, फिर एक बार बीच में, फिर एक बार और बीच में, और फिर एक लास्ट में। तो इसका नाम दोबारा से बोलो, एथिलीन कितने हैं इसमें? तीन है, एक दो तीन। तो नाम क्या लिखेंगे बेटा बताओ देखे, ट्राई इथाइलिन। और एमीन कितने हैं? एक दो तीन और चार। तो चार के लिए क्या लिखेंगे बेटा? टेट्रा और आखिरी में एमीन। तो बताओ बेटा इसका प्रीफिक्स, क्योंकि ये न्यूट्रल है, इस पे कोई चार्ज नहीं है, इसलिए इसका प्रीफिक्स क्या बन गया बेटा? Tri ethylene tetramine. Tri ethylene tetramine इसका बन गया। चार्ज इस पे जीरो है, दाता परमाणु डोनर एटम इसमें नाइट्रोजन है। खत्म। एक और एग्जांपल है इसका, नाइट्रिलो ट्राई एसीटेटो। ट्राई का मतलब तीन बार एसीटेट आना चाहिए, ये दूसरी बार और ये आखिरी में तीसरी बार। एक लोन पेयर नाइट्रोजन पर है और बाकी तीन इन तीनों ऑक्सीजन के ऊपर है। और नाम मैंने आपसे बता ही दिया बेटा, इसका क्या नाम है? नाइट्रिलो ट्राई एसीटेटो। क्या नाम है बेटा जी? ना, ओ क्यों लगाया आखिरी में? क्योंकि नेगेटिव चार्ज है, तो इसका प्रीफिक्स बनेगा तो ओ लग जाएगा। तो नाइट्रिलो ट्राई एसीटेटो, चार्ज इस पे माइनस का तीन है, डोनर एटम इसमें ऑक्सीजन भी है और नाइट्रोजन भी है, तीन ऑक्सीजन डोनर एटम है और एक नाइट्रोजन है। तो ये भी कुल मिला के कितने डोनर एटम हो गए? चार। एक दाता परमाणु, दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा। और जो चार लोन पेयर देगा यानी चार कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा उसे क्या कहा जाएगा? Tetradentate ligands. तो अब तक कितने टाइप के लिगेंड पूरे हो चुके हैं बेटा? चार। अब आता है अगला जिसका क्या नाम है? Pentadentate ligand. ऐसे लिगेंड जिनमें पांच डोनर एटम प्रेजेंट होते हैं उन्हें पेंटाडेंटेट यानी पंचदंतुक लिगेंड कहते हैं। जैसे टेट्राडेंटेट का नाम था चतुर्दंतुक, चार देने वाले थे। तीन है तो त्रिदंतुक, दो है तो द्विदंतुक, अंग्रेजी में बाइडेंटेट, ट्राइडेंटेट, टेट्राडेंटेट। अब यहां पांच देगा तो पंचदंतुक है ये। और इसका एक बड़ा ही परफेक्ट एग्जाम्पल है EDTA minus three.
ये दो होते हैं, एक EDTA माइनस फोर भी होता है जो जस्ट अगला पढ़ाऊंगा मैं, अभी मैंने माइनस थ्री वाला लिखा है। पूरा नाम E for ethylene, D for diamine, T for tri and A for acetato. O लगाया मतलब नेगेटिव चार्ज, वो तो दिख ही रहा है, नेगेटिव चार्ज तो है माइनस का तीन। फुल फॉर्म वापिस बोलो, इथाइलिन डाइअमीन ट्राई एसीटेटो। स्ट्रक्चर बनाते हैं। इथाइलिन हमें आता है बनाना, C S two C S two. Diamine, di का मतलब दो तरफ, अमीन यानी नाइट्रोजन। अब H लगाऊंगा लेकिन नहीं लगा रहा, क्यों नहीं लगा रहा? क्योंकि मुझे अभी और भी कुछ और जोड़ना है, तो वो नाइट्रोजन के साथ जुड़ेंगे। अब इधर यहां पर फ्री है चार वैलेंसिया, चार में से तीन पर कौन है? एसीटेट। क्या होता है acetate? C H two C double O minus, पहला हो गया। ऐसे ही दूसरा C H two C double O minus, ऐसे ही तीसरा C H two C double O minus, और बाकी बचे हुए पे क्या लगा दो? H। अब मुझे कुल मिला के गिन के बताओ यहां हमारे को कितने लोन पेयर दिखाई दे रहे हैं। तो बेटा एक लोन पेयर ये रहा, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। पांच डोनर एटम है तो इसे क्या कहा जाएगा? Pentadentate ligand. चार्ज कितना दिख रहा है बेटा इसके ऊपर? माइनस का थ्री। डोनर एटम नाइट्रोजन भी है और डोनर एटम ऑक्सीजन भी है। बताओ बेटा EDTA माइनस थ्री का फुल फॉर्म, उसकी स्ट्रक्चर, कौन कहां कैसे डोनेट करेगा, वो सारी स्थितियां सब सामने आ गई। चार्ज पता लग गया, डोनर एटम पता लग गया, और ये जो मैंने लिखा है ना वो प्रीफिक्स लिखा है, क्योंकि मैंने लास्ट में आप देखो ओ लगा रखा है, ओ का मतलब नेगेटिव के आखिरी में ओ लगाया जाता है। आज का लास्ट और आखिरी हेक्साडेंटेट लिगेंड, जिसमें कितने डोनर एटम होंगे नाम से पता लग रहा है। हेक्सा का मतलब तो छह होता है बेटा। ऐसे कंपाउंड जिनमें कितने डोनर एटम अवेलेबल होंगे? सिक्स डोनर एटम्स होंगे, यानी वो अकेला ही कितने कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा? छह कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा, तो उसे क्या कहा जाएगा? Hexadentate ligand. और इसका एग्जाम्पल कौन है? EDTA minus four.
पूरा नाम ई का मतलब क्या है बेटा? इथाइलीन। डी का मतलब क्या है बेटा? डाइअमीन। अब की बार टी का मतलब ट्राई नहीं बल्कि क्या है? टेट्रा। और ए का मतलब तो वही सेम है, एसीटेटो। तो बताओ बेटा इस कंपाउंड का नाम क्या बन गया रे? इथाइलीन डाइअमीन टेट्रा एसीटेटो। और स्ट्रक्चर दिमाग में आ गया होगा कि क्या बनाना है। इथाइलीन का मतलब क्या बनेगा बेटा? C S two C S two. Diamine का मतलब दोनों तरफ क्या जोड़ेंगे? नाइट्रोजन जोड़ेंगे। टेट्रा का मतलब चार, इधर भी। एसीटेट कौन होता है बेटा? C S two C double O minus, जिसपे भी लोन पेयर है। Again C S two C double O minus, वहां भी लोन पेयर है। इधर भी C H two C double O minus जिसपे लोन पेयर है, और यहां पर भी C H two C double O minus जिसपे लोन पेयर है। टोटल कितने लोन पेयर है? छह। इसीलिए तो क्या नाम रखा है इसका? हेक्साडेंटेट। ओवरऑल चार्ज कितना है इसके ऊपर? माइनस का फोर। डोनर एटम नाइट्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। और ये जो नाम मैंने लिखा है वो इसका क्या है बेटा जी? प्रीफिक्स है, जिसके आखिरी में ओ आ रहा है। तो EDTA माइनस फोर और EDTA माइनस थ्री में अंतर समझ में आ गया क्या? उसमें यहां क्या लगा हुआ था? H, उसकी जगह भी यहां एसीटेट लगा दो। वहां तीन एसीटेट थे, यहां पर चार एसीटेट है। वो पेंटाडेंटेट था, ये हेक्साडेंटेट है। वो पांच लोन पेयर देता है, ये छह लोन पेयर देता है। या ऐसे बोलो वो पांच कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा और ये कितने बनाएगा बेटा? छह कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनाएगा। इसी के साथ मेन मेन जो एग्जाम्पल्स थे लिगेंड के वो सारे खत्म हो गए। कितने हो गए आपके पास में? छह टाइप। मोनो जो एक लोन पेयर देते हैं, बाइडेंटेट, ट्राइडेंटेट, टेट्राडेंटेट, पेंटाडेंटेट और हेक्साडेंटेट। तो कुल मिला के छह तरह के लिगेंड्स खत्म हो गए। बचे हुए जो टाइप के लिगेंड्स हैं, जिसे चिलेटिंग लिगेंड क्या होता है, एम्बीडेंटेट क्या होता है, फ्लेक्सीडेंटेट क्या होता है, वो नेक्स्ट कल की क्लास में पढ़ेंगे अपन। लेकिन बेसिक जो है वो सब खत्म हो गए हैं। अब इन सब की जो लिस्ट है वो आपको नोट्स में आपके यहाँ पर अपलोड कर दी जाएगी, अभी आपको दे दी जाएगी। तो नोट्स के साथ उनमें से सारी चीजें वापस वहां लिखी हुई मिल जाएगी। और ये याद करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर ये नहीं याद हुए तो हम आईयूपीएसी नाम नहीं लिख सकते, और आईयूपीएसी नाम नहीं लिख पाएंगे तो फिर तो चैप्टर ही नहीं चलेगा आगे। तो चैप्टर के पीछे तो सारा का सारा खेल ही किसका है बेटा? IUPAC nomenclature का। ओके ओके बेटा, थैंक यू। आज की क्लास अपन यहीं ऑफ।